हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि हम Simple Cylindrical Projection या हिंदी में जिसे हम कहते हैं साधारण बेलनाकार प्रक्षेप, इसकी रचना कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम वह प्रश्न देखते हैं जिसके लिए हमें यह Simple Cylindrical Projection बनानी है। Draw a simple cylindrical projection when the RF is 1 into 200 million and the graticule interval is 30 degree. एक साधारण बेलनाकार प्रक्षेप की रचना कीजिए जिसका प्रदर्शक भिन्न एक अनुपात में 200 मिलियन है तथा जिसका अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल का अंतराल 30 डिग्री हो। तो इसके लिए हम सबसे पहले जो है ग्लोब का अर्धव्यास निकालते हैं, यानी कि एक ऐसा ग्लोब जिसके चारों तरफ हमें कागज को सिलेंडर की शेप में लपेटना है। तो उसके लिए जो फॉर्मूला रहता है वह है आर एफ गुना में actual radius of the earth. यहाँ पर जो हमारा आर एफ है वो है एक अनुपात में 200 मिलियन और actual radius of the earth जो है हमारा वो 640 मिलियन का रहता है। तो ये हम जब फॉर्मूले में लगाते हैं तो आर एफ की जगह पे हम लिख देते हैं एक बटे में 200 मिलियन गुना में 640 मिलियन। इसे कैलकुलेट करेंगे तो जो हमारा उत्तर आएगा वह आएगा रेडियस जो है वो 3.2 सेंटीमीटर का रहेगा, यानी कि वो ग्लोब जिसके ऊपर हम सिलेंडर की आकृति के कागज को लपेटना चाहते हैं उसका जो साइज है वो रहेगा 3.2 सेंटीमीटर के रेडियस का। इसके बाद एक स्टेप और हमें आगे जाना पड़ेगा, वह होता है calculate the length of equator और सरकमफ्रेंस ऑफ द ग्लोब, यानी कि भूमध्य रेखा की लंबाई हमें कैलकुलेट करनी होती है, या यूँ कहिए कि ग्लोब का जो है वो चारों तरफ का घेरा वह कितने सेंटीमीटर का बनेगा। तो इसके लिए जो फॉर्मूला रहता है लेंथ ऑफ इक्वेटर निकालने के लिए या सरकमफ्रेंस के लिए, वह होता है टू पाई आर. पाई का मतलब बाईस बटे सात और आर की जो वैल्यू अभी हमने निकाली थी वह थी 3.2 सेंटीमीटर। तो इन वैल्यूज को हम यहाँ पुट कर देते हैं, तो ये आ जाएगा 2 गुना में पाई की जगह पे बाईस बटे सात और आर की जगह पे 3.2 सेंटीमीटर, और इस प्रकार से जो आपका उत्तर आएगा वो आएगा 20.11 सेंटीमीटर। यह है भूमध्य रेखा की लंबाई। अब हम आगे की प्रक्षेप बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले आप 3.2 सेंटीमीटर का एक सर्कल लगाएँगे जो कि ग्लोब को दर्शाएगा। इसके बाद हम इसके चार भाग कर देते हैं, नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट। इसके बाद हम एक 30 डिग्री का कोण बनाएँगे इस ग्लोब के अंदर। यह 30 डिग्री का कोण हमने इसलिए बनाया है क्योंकि हमारा जो अक्षांश और देशांतर रेखाओं का अंतराल है वह हमने 30 डिग्री माना है। तो इस 30 डिग्री के कोण के बाद हम इस पे लिख देंगे नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, और इसके बाद हम एक भूमध्य रेखा की लंबाई के बराबर यानी कि 20.11 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करेंगे।
ये लाइन बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और जो पैरेलल है यानी कि शीट के ऊपर वाले किनारे के बिल्कुल पैरेलल और जो नीचे वाली लाइन है बिल्कुल इसके भी पैरेलल होनी चाहिए। अगर ये लाइन थोड़ी सी भी ऊपर की तरफ है एक तरफ से या नीचे की तरफ है तो उसकी वजह से पूरी प्रक्षेप जो है वो आपकी टेढ़ी या तिरछी हो जाएगी। तो जो ये बेस लाइन है इसका हमें विशेष ध्यान रखना है। इसके बाद अब हमें क्या करना है कि हमें इस लाइन के 12 भाग करने हैं। 12 भाग हमें इसलिए करने हैं कि यह भूमध्य रेखा जो है यह पूरे ग्लोब के सरकमफ्रेंस को यानी कि घेरे को बताती है और एक घेरे में जो है अगर हम कोण की बात करें तो वो होते हैं 360 डिग्री। तो अगर आप 360 डिग्री की बात कर रहे हैं तो उसमें अगर हमें 30 डिग्री के अंतराल पे चीज़ें दिखानी हो, जैसा कि हमने क्वेश्चन में देखा था कि हमें जो है अक्षांश और देशांतर रेखाओं का अंतराल 30 डिग्री रखना है, तो अगर हम 30-30 डिग्री के अंतराल पे देशांतर रेखाएँ खींचना चाहते हैं तो हमें जो ये 360 डिग्री की एक लाइन है इसको 12 बराबर भागों में बांटना पड़ेगा। 12 इसलिए कि 360 बटे में 30 डिग्री बराबर है 12 भाग। तो इसके 12 भाग करने के लिए अगर तो ये लाइन हमारी बिल्कुल 20 सेंटीमीटर होती या ये 12 सेंटीमीटर होती तो हमें कोई दिक्कत नहीं थी, क्योंकि आप उसको बराबर हिस्सों में बांट सकते थे। लेकिन चूँकि भूमध्य रेखा की लंबाई जो है वो बीस दशमलव एक एक सेंटीमीटर आई है, तो इसलिए अगर आप प्रकार पर माप करके इसके बराबर भाग करना चाहेंगे तो उसमें गलती की आशंका रहेगी। आप जब आखिरी निशान लगाएँगे तो वो या तो थोड़ा आगे चला जाएगा या थोड़ा पहले ही ख़त्म हो जाएगा। तो इसके लिए जो है आपको एक सिंपल नियम यूज़ करना चाहिए। वो नियम होता है कि आप जो है रेखागणित के माध्यम से दोनों तरफ इस लाइन के कोण बना करके, न्यून कोण जिसको हम कहते हैं ऐसे और ऐसे न्यून कोण बना करके, और उसके माध्यम से अगर आप इसके 12 भाग करेंगे तो आपको ये बिल्कुल ठीक बराबर 12 भाग आसानी से मिल जाएँगे। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी पहले यूट्यूब पे डाल रखा है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ से आप उसका डिवीज़न करने का तरीका देख सकते हैं। तो वो 12 भाग करने के बाद हम क्या करेंगे, जो हमारा एक सेंट्रल लाइन है कहीं पर भी आप लगा लीजिए इसका, इससे 6 भाग इस तरफ को होंगे और 6 भाग जो हैं वो इस तरफ को होंगे। इस लाइन को लगाते वक्त भी आपने ये ध्यान रखना है कि ये लाइन भी टेढ़ी ना हो, ये ठीक 90 डिग्री पे होनी चाहिए, ठीक लंब की दृष्टि से होनी चाहिए। ये लगाने के बाद आप जो है अब जो हमने 12 भाग किए हैं एक लाइन के, जो मैंने न्यून कोण के माध्यम से बताया था, वो 12 भाग किए थे, उसमें से 6 भाग आपके इस तरफ को होंगे और 6 भाग आपके पूर्व दिशा में होंगे। तो ये हमने पूर्व दिशा में 6 भाग बना दिए और ये हमने पश्चिम दिशा में 6 भाग बना दिए। ये लाइनें बिल्कुल एक दूसरे के पैरेलल होनी चाहिए, समानांतर होनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये समानांतर लाइन खींचने में आपको किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती है या ये लाइनें थोड़ी सी नीचे से ज़्यादा इधर हो जाएं या ऊपर से थोड़ी इधर हो जाएं, तो इससे बचने का भी एक तरीका है कि आप इन लाइनों पे केवल एक छोटे निशान लगा लें, केवल यहाँ पर इस प्रकार से।
पूरी लाइन मत ड्रॉ करें। वो छोटे निशान लगाने के बाद फिर आप यहाँ पर भी एक 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ कर लें और इस तरफ भी एक 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ कर लें। ये लाइन ड्रॉ करने के बाद इसके ऊपर आप तीन तीन निशान लगाएँगे। हम अब यहाँ पर तीन निशान ऊपर की तरफ लगाएँगे और तीन निशान नीचे की तरफ लगाएँगे। ये आपकी भूमध्य रेखा है और अभी हमें जो है अक्षांश रेखाओं को और ड्रॉ करना है। तो अक्षांश रेखाएँ जो है वो 90 डिग्री उत्तर की तरफ करनी है और 90 डिग्री दक्षिण की तरफ करनी है और उसमें हमारा जो अंतराल है वो है 30 डिग्री का। तो 90 डिग्री अगर हम जाएँगे और 30-30 डिग्री के अंतराल पे लगाएँगे तो हमें तीन निशान उत्तर में लगाने हैं और तीन ही निशान दक्षिण में लगाने हैं और वो निशान बिल्कुल बराबर होने चाहिए। तो अब यहाँ पर क्या है कि आपको ज़्यादा कुछ मेहनत करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप यहाँ से, यानी कि ये इतनी एक प्रकार, कोई किसी भी एक गैप के जितनी प्रकार को यहाँ से खोल लें और उस प्रकार को खोलने के बाद आप जो है तीन निशान इधर लगा दें और तीन निशान नीचे की तरफ लगा दें और वही तीन तीन निशान आप यहाँ पर भी लगा दें और यहाँ पर भी लगा दें। उससे क्या फ़र्क पड़ेगा कि आपके जो पहला निशान यहाँ का है और यहाँ का पहला निशान है, जब उनको आपस में आप मिलाएँगे तो वो बिल्कुल सीधे मिलेंगे, उसमें किसी प्रकार के भी तिरछे होने की चांसेस जो है वो काफ़ी कम हो जाएँगे। तो ये हमने जैसे पहला निशान लगा दिया, ये दूसरा निशान और ये हमारा तीसरा निशान हो गया। इसी प्रकार से हम दक्षिण में लगा लेंगे, एक निशान, दो निशान और तीन निशान। तो ये आपकी सारी अक्षांश रेखाएँ जो है वो ड्रॉ हो गई। और देशांतर रेखाओं के लिए जैसे मैंने बताया था कि अगर आपको लगता है कि ये पैरेलल नहीं खींच पाएँगे तो आपने, मैंने बताया था आपको कि आप यहाँ के जो निशान है वो लगाए रखें। इसके बाद आप इतनी ही प्रकार खोलते हुए इतने ही निशान आप इस लाइन के ऊपर एक, दो ऐसे करके लगा दें और नीचे की तरफ भी आप यही निशान लगा दें और फिर उन तीनों निशानों को एक, दो और तीन, उनको एक फुटे की मदद से आप इनको सीधा मिलाएँगे तो ये लाइनें ना केवल बिल्कुल पैरेलल आ जाएँगी, स्ट्रेट भी रहेंगी और देखने में भी बिल्कुल एग्जैक्ट आएँगी। तो वो तरीका अपना करके आप इसको बिल्कुल सीधा कर सकते हैं। तो अगर आपको लगता है कि आप बिना ऊपर निशान लगाए या नीचे निशान लगाए भी सीधी लाइनें ड्रॉ कर सकते हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। बस ध्यान ये रखना है कि वो लाइन किसी भी तरीके से कोई भी तिरछी ना हो जाए। इसके बाद जो है हम इसमें इनके जो अक्षांश और देशांतर रेखाएँ हैं उनके नंबर लिख देते हैं, जीरो डिग्री, तीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री। ये नॉर्थ में लगा दी हमने। नीचे की तरफ है तीस डिग्री, साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, ये दक्षिण में है। फिर इसके बाद पूर्व और पश्चिम में हम लगा देते हैं thirty degree, sixty, ninety, one twenty, one fifty and one eighty degree. और इधर ईस्ट में लगाएँगे thirty, sixty, ninety, one twenty, one fifty and one eighty degree east. तो इस प्रकार से आपकी ये जो है Simple Cylindrical Projection, जिसे सिलेंड्रिकल इक्विडिस्टेंट प्रोजेक्शन भी कहते हैं, वो आपके सामने तैयार हो गई है। इसके बाद आप इसमें जो है ऊपर हेडिंग लिख देंगे Simple Cylindrical Projection और नीचे की तरफ जो है वो आप आर एफ जिसके आधार पर हमने ये प्रक्षेप तैयार की है उसको मेंशन कर देंगे और उसके साथ लिख देंगे graticule interval is equal to thirty degree north. Thank you, thank you for watching this video. Like and subscribe.